नमस्कार। सर्वप्रथम आप सभी लोगों को खरीदारी के सबसे बड़े पर्व के तौर पर माने जाने वाले धनतेरस की हार्दिक शुभकामनाएं व बधाई। धनतेरस को खरीदारी के सबसे बड़े पर्व के तौर पे जाना जाता है। माना जाता है कि इस दिन घर पे कोई न कोई नई वस्तु अवश्य ही लेके आनी चाहिए। इस दिन सोना यानी गोल्ड को लाना सर्वाधिक शुभ माना जाता है। इसके पीछे की जो धारणाएँ बताई गई हैं, जो मान्यताएँ हैं, वह यह मानी गई हैं कि इस दिन यदि सोना घर पे आता है प्रतिवर्ष तो घर में हमेशा ही धन वैभव बने रहता है, आरोग्यता बनी रहती है। घर में कभी भी किसी चीज़ की कोई कमी नहीं होती है, हमेशा खुशहाली छाई रहती है। और खुशहाली तब छाई होती है घर में जब धन से संबंधित किसी प्रकार की व्यक्ति को चिंता ना हो, स्वास्थ्य से संबंधित किसी प्रकार की व्यक्ति को कोई चिंता ना हो। तो सोना अत्यंत ही शुभ इस दिन लाना माना जाता है और अक्सर देखा जाता है कि सर्वाधिक मात्रा में लोग सोना ही इस दिन लेकर आते हैं। किंतु सोने को लाने के साथ कुछ नियम है। यदि सोना सही तरीके से घर में आता है तो वह चार चाँद घर में लगा देता है। अपने साथ वो कई चीज़ें लेके आता है, निरंतर वृद्धि वह अपने आप में करते रहता है, धन आदि में भी वह करते रहता है। तो जो हमारे पूर्व में जो बुजुर्ग या जो विद्वान लोग रहा करते थे, वो लोग जो बताया करते थे कि सोना जब भी घर में लाएं तो विशेष शुभ पर्व के दिन लाएं। शुभ पर्व जैसे धनतेरस है, अक्षय तृतीया है, और भी जैसे कभी गुरु पुष्य योग बन गया, अमृत सिद्धि योग बन गया, इन पर्वों में सोने को लाना अत्यंत ही शुभ माना जाता है। सोने को घर में लाने के साथ अवश्य ही कोई न कोई मीठी वस्तु अवश्य ही लानी चाहिए। मिठाई आप ला सकते हैं, नहीं तो बतासे को सर्वाधिक शुभ माना गया है। किंतु सोना लाने के साथ हमेशा कोई नई वस्तु या मीठी वस्तु अवश्य लानी चाहिए। किंतु कुछ वस्तुओं के बारे में परहेज बताया गया है, जैसे कोई हथियार या नुकसान पहुंचाने वाली चीज नहीं लानी चाहिए जो किसी को नुकसान आदि पहुंचाती है, या इसके अतिरिक्त वो चीज़ें जो वेद युक्त मानी जाती हैं शुभ पर्वों के साथ या किसी शुभ वस्तु के साथ, जैसे नमक है, तेल है, चाकू है, ऐसी चीज़ें नहीं लानी चाहिए। तो इन चीज़, इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए। दूसरा, जब हम सोना घर पे लेके आते हैं तो घर में अवश्य ही घी का दीपक, शुद्ध देसी गाय के घी का दीपक अवश्य ही प्रज्वलित करना चाहिए, क्योंकि सोने को सर्वाधिक पवित्र माना गया है। जीते जी जहाँ यह मनुष्य की शोभा बढ़ाता है, हमेशा मूल्यवान बने रहता है, मृत्यु के बाद भी मृत शरीर के लिए भी यह मूल्यवान माना गया है। बिना सोने के मृत शरीर नहीं उठता है, तो मृत्यु के बाद भी सोने का महत्व माना गया है। तो जब भी घर में सोना लेके आए तो अवश्य ही घी का दीपक या सुगंधित तेल का दीपक भी आप अवश्य जला सकते हैं। ना हो तो दीपक अवश्य जला दें, पूजा अर्चना कुछ न कुछ वहां पर को अवश्य ही कर लें। तीसरी और अत्यंत ही महत्वपूर्ण बात, देखो सोने को पवित्र माना गया है, अत्यंत ही पवित्र है। कहीं पर किसी चीज की कमी होती है पूजा में तो वहां पर को सोना उसकी पूर्ति कर देता है। यहाँ तक कि गोदान हम जो कहते हैं सोने में तक किया जा सकता है, उतना बड़ा गोदान, गौ माता का जो दान होता है, जैसे हम ब्राह्मण को देते हैं बहुत बड़ी, जैसे कोई पूजा आदि के पश्चात या किसी अभिलाषा आदि के पश्चात भी कई तरीके से गोदान किया जाता है, तो वह वो भी सोने पे किया जा सकता है। इतना पवित्र और इतना महत्वपूर्ण माना गया है सोने को। तो सोना अत्यंत पवित्र है। जब भी हम सोने को ले आए तो खुद को भी पवित्रता की स्थिति में रखना है, यानी कि तामसी चीजों से बचना है और भी कई जो पवित्रता को भंग करती है उन चीजों से परहेज करना है, उनसे दूर रहना है। यदि हम इन छोटी सी चीजों का ध्यान रखते हैं तो वो सोना हमें दिन दोगुनी, रात चौगुनी, सोलह गुनी जितने बढ़ते जाते हैं चौरासी गुनी तक, वहां तक उन्नति दे सकता है। जीवन में चार चांद लगा सकता है, वारे न्यारे कर सकता है। मात्र एक छोटा सा सोना, भले ही लोग लाखों का सोना लाते हैं लेकिन कोई हर्ष नहीं हो पाता, वर्ष वैसा ही चला जाता है। रत्ती भर सोना अगर नियमानुसार लेके जाए तो वर्ष हर्ष पूर्वक बीतेगा। वो वर्ष देखने में आएगा जैसा वर्ष विगत आज तक कभी देखा ही नहीं गया होगा। तो ये छोटी सी चीजें होती हैं, महत्वपूर्ण होती हैं, प्रचलन में होती है, लोग इन चीज़ों को आजमाते हैं। अक्सर आज का व्यक्ति तो काफ़ी ऐसा हो चुका है कि लोगों को बताने भी नहीं चाहता है। बहुत कम लोग बचे हैं समाज में जो कि ये चीज़ें बताते हैं। इन चीज़ों का जब भी कोई लोग लेने के लिए जाते हैं तो कहते हैं कि ध्यान रखना चाहिए। तो आप लोगों के आसपास भी ये चीज़ें प्रचलन में होंगी, तो ध्यान रखिएगा अवश्य ही सोना लाने से पूर्व। क्या पता अगर आप इस नियम अनुसार लाते हैं तो अगले धनतेरस पे हो सकता है इस एपिसोड में आप कमेंट करें कि वाकई आपको इसका बहुत बड़ा प्रतिफल देखने को मिला। हम ऐसा उम्मीद करते हैं और रखते भी हैं। विगत वर्ष धनतेरस में बनाए गए एपिसोड का आज तक हमारे पास फोन आते रहता है कि उससे हमें काफ़ी लाभ मिला। कई कमेंट आप उस पर देख सकते हैं।
तो जानकारी काफ़ी अच्छी थी। धनतेरस की पुनः आप सभी लोगों को बधाई। मिलेंगे किसी ऐसी ही जानकारी के अच्छे वीडियो के साथ अगले एपिसोड में। तब तक के लिए नमस्कार। जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।